चुड़ो के दर नमस्ते हैं आप ससी अकाल मैं हुसी है संगर्पकान स्टेया स्वागत है आपका इस नए बैच में इस नए सेशन में और स्ट्रडीजिक फैनेंशिल मैनेजमेंट क्या आप आने वाले बहुत सारे दिनों के लिए कुछ नया सीखने के लिए तेयार है और ले क्या बल्द है पूटेया मैं है अगर यहां पे देखू तो मैं मेरे सारे student जॉइन हो गए है और एख स्टुदेंस रिंजिंग अगर इंडिया तो बहुत बढ़िया तो I think I'll skip the name part प्रफट आजाते हैं मुद्दे के उपर निराली प्रों मुंबाई स्वान एंड सोफोड रोहन भी से नाखपूर इतना तुम लग टाइप करते जाओगे तो कैसे दिखेगा आरुशी राची जारकन आर्थी, हैदरवाद, हुपाल, गुजराथ, होगेश I think Bangalore, great. So, welcome to each one of you. Abhishek, Krishnan, Kerala Yes, you can write your occasion again. So, time to get started guys. Okay, okay, Arushi Khandelwal, Delhi और कोई सिटी बज गया है, डाल दो है. सब सिटी से, के साइकृष्णा, बैंगलूरू, आरुशी सिंगल, गौलियर, दिपान्श शुषर्मा, अलवर, रूपल, मुंबाई, धुरुविन शुकला, अमदावाद, जागा. लेक्ष्मी, दुबाई, तो दुबाई में टाइम तो इट वोड़ बी और वारूट फ़र्टी इन द मौनिंग लेक्ष्मी, नहीं, नाइम थर्टी आइटी प्रतमेश, पुने, उसकान, पंजाब, वीबा, लुद्याना, भरत, सूरत, मीर, चैनाई, चाड़ों गाईज, let the game begin, on that note, so, अब मैं start कर रहा हूँ, यह session on SFM, just to tell you, जो अभी Google Drive पे है, तो हम लोग का यह session start हुआ, उसके पहले, student लोग से ऐसे ही मैं थोड़ा, informally interact कर रहा था, and मैंने student लोग को पूचा की, भाई, तुम लोग का क्या expectations है, कैसा होना चाहिए अपना यह session, and this is what I got from them, कि sir, please, यह जो batch है, उसको interactive रखना, I totally, 100% agree with it, you know, ऐसा नहीं होना चाहिए, कि मैं आ रहा हूँ, यह formula है, यह कहा है, यह है, हो गया, चलो, sums हो गया, जाओ, ta-ta, bye-bye, no, it has to be highly, highly interactive, and trust me, इतना मैं interaction रखूँँगा की, काफी सारी चीज़े, आप लोग से derive कर वाँगा, काफी has to be till the end, ठीक है, starting का 4-5 दिन तो आप interact करने वाले हो, मैं भी guarantee के साथ बोलता हूँ, but, अगर वो consistently करोगे, then in that case, there is no looking back whatsoever for this subject, second task, test time to time, so, यह भी एक अच्छा point है, इससे related, जो भी चीज़े, वो भी मैं आभी आप लोग को आज बताऊंगा, 200% concept clarity, that is what I am here for, in-depth analysis with global connection, see, दे कि मैं, as I told you, आओ, आप लोग को खाली, जितना मेरा यह book है, यह देखो, यह book है आपका, यह book आपको दिया है, देखो, यह book आप लोग को, मिलेगा, आप लोग को वो लुगा, भी यह देखो, यह यह है, यह पढ़ लो, और हो गया, and उसके अलावा, what I will do is, I will try to connect it, क्यों इंडिया कैसे उसको manage करता है, all of that is a part of your financial markets, जो अपने को पढ़ना है, उसको मैं साथ में लेके चलूँगा, तो यह आपको पूरा in-depth conceptual clarity मिलता जाएगा, formula derivation, यह तो अपना theme होता है, कोई भी अगर आपने मेरा batch attend किया होगा, यह आपने serious को बुजना सो, we will always try to derive the formula, ताकि आप लोगो फिर रटने की जरूत ना पड़े, automatically it should come from within, linking with practical life, मैंने खुद practically काम किया है, एक financial service industry में, तो कही ना कही वो चीज मैं आप लोगो लिंक करवाऊंगा ही करवाऊंगा, live trading, specially जब अपन derivatives करने वाले हैं, तब options का, futures का live trading, in general shares का live trading, yes I assure you that we will be doing that, and revision on regular basis, so मेरा इसमें system कुछ ऐसा है, कि जब भी भी अपन कोई ना सेशन स्टार्ट करेंगे, तो say for example, जब मैं कल आप लोगो के साथ कोई सेशन लोगा, तो उसके पहले आज, जो भी चीज हुई है, वो सारी चीजे मैं आप लोगो revise करवाऊंगा, फिर कल जो भी मैं lecture में कर होँगा, उसका परसो, revision होगा, and then we will start, so that आप लोगो सब चीजे याद आजे, and then we will move on, but most important part that I want from y'all is discipline, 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 जो ये आने वाले, 50 days, इस discipline word को manage कर गया, then in that case, समझ लो कि आपका काम हो गया, चलो, so on that note, अब मैं स्टार्ट कर रहा हूँ, छोटे से मेरे एक introduction के साथ, so yes, my name is CA Sankal Kanstia, my profession, Chartered Accountant, and Company Secretary, and मैंने, Bombay, सही अपना पूरा schooling, college, article ship, सब मैंने Bombay से किया है, I was from Nursing Manji College, one of the best colleges of Mumbai, and yes, चलो, एक वो, छोटा सा introduction, आप लोग के सामने, मैंने जब CA अपना clear किया, मैंने clear पहे, Chartered Accountancy Examination, I joined a world's biggest financial services company, जिसका नाम है JP Morgan, जिया, so JP Morgan is into hardcore financial services, and इसके लिए, ये subject पढ़ाना, कही ना कही, is within what I always wanted to, so ये बनने कि immediately बात भी मुझे, teaching महीं आना था, always was passionate for teaching, but कही ना कही, my parents, especially my father told me, के भाई, तुने CACS degree लिया है, तो थोड़ा practical exposure भी ले ले, and then you can teach to your students, so that will be the right approach, so मैंने चार साल, साथे चार साल in fact, काम किया है approximately, in a financial services domain, and वो सारा knowledge, जो मैंने, as I told you, global financial markets, because JP Morgan, वर्ल्ड का, आप लोग गूगल पर सच कर सकते हैं, वर्ल्ड का सबसे बड़ा financial service provider है, and उससे बड़ा और क्या dream होगा, to work there, so वहाँ पर asset management team होता है, investment banking teams होता है, जो भी आपने finance के बारे में सुना है, each and everything is there, and वो सारी चीजों को कहीं न कहीं, मैंने अपने अंदर imbibe किया है, and that's what I will be sharing with each one of you, so वो जो practicality चाहिए, आपको global connections चाहिए, क्या हो रहा है market में, उसका अपने syllabus पे क्या impact है, उस सारी चीजे आप लोग के साथ मैं discuss करते रहूँगा, because it will come with the flow, right, ठीक है, चाहिए, बाकी, और अगर मैं आप लोग को बताओ, तो जब मैं पढ़ाने वाला हूँ आप लोग को, at that point in time, the most important and crucial thing from your head is going to be two-way communication, जितने भी doubts आए, बिंदास पुछो, कोई problem नहीं है, जो भी मन में आप लोग को लग रहा है, speak it out, जितना आप लोग क्लास में मेरे साथ करते रहोगे, उतना आप लोग को revision करने में ease पढ़ेगा, because फिर आप लोग खुद-खुद को revise कर वापा होगे, and that is what end of the day I want, अच्छा, मैं आप लोग को एक question पुछना चाता हूँ, मुझे सब लोग का जवाब चाहिए, कितने जन है यहाँ पे जो SFM first time पढ़ रहे है, and कितने लोग है जो बुलते हैं कि नहीं, हम लोग को तो SFM हाता है सथ, अब अच्छ पे बढ़ाओ, और कितने सारे लोग है जो एक jump basic से पढ़ रहे हैं, जिनको SFM का कुछ भी idea नहीं है, I want an a poll from my live students at least जो यहाँ पे है, ओके, first time, first time, first time, हरीनी कुमार, first time, सैफ चुना वाला, first time, रूपल, लेक्ष्मी, वीभा, भारत, मुस्कान, ईशा, जयन, कोमल, यश, जसलीन, महादेव, चब मैं भी सब का नाम डूंगा है नहीं, सर, सब के सब first time पढ़ रहे हैं, यही मुझे चाहिए था, मुझे चाहिए था, कोरा कागस, ठीक है ना, अब इस कोरे कागस पे, मैं लिखना चाहता हूँ, थौसी, first time, no, basic idea also about the subject, सर, SFM का फुल फॉम भी आज सीके हैं हम तो, very good, चल, great, so this is what I also wanted, मुझे भी यही स्टुडेंट चाहिए जिनको कुछ नहीं बता है, so I will also be teaching you from the very basics, and बस वहां से ही अपन पूरा build-up करते जाएंगे, so मैं first day पर, first minute पर यही अज्यूम कर रहा हूँ, कि आप लोग को SFM के बारे में कुछ भी knowledge नहीं है, and that is how we will build-up in the next 45 to 50 days, great, good, अब जैसे मैंने बुला कि JP Morgan में जो काम किया है वहाँ पे, मैंने global financial market के साथ connect किया था, तो वो आप लोग को मैं चीजे काफी सारी बताते रहूँगा, in fact, you know, बहुत जादा better मिर को सीखने को मिला जब मैं वहाँ पे था, when I was in JP Morgan मैंने वहाँ पे वो company को जोइन किया था, in the year 2009-10, वो टाइम पे approximately 2009-10 के आसपास मैंने जोइन किया था, 2010 में प्रावल गे, अब वो टाइम पे USA में रिसेशन चालू था, तो USA में रिसेशन चालू था, तो वहाँ पे markets बहुत डाउन जा रहे थे, तो उन्हों ने सोचा कि यहाँ पे अब USA का पैसा, USA में इन्वेस्ट करेंगे, यहाँ पे तो market डाउन जा रहा है, तो यहाँ पे तो इन्वेस्ट करके फाइदा नहीं है, तो they started developing in countries, जो वो टाइम पे रिसेशन फेस नहीं कर रहे थे, and one of them was India, so JP Morgan के पास बड़ी-बड़ी companies का fund आता है, वो fund JP Morgan इन्डिया में इन्वेस्ट करता है, और उसको manage करना हमारा काम था, plus there were other countries also, जहाँ पे say for example कुछ funds था, उनका connected funds होता है, say for example JP Morgan fund है, तो JP Morgan fund का थोड़ा पैसा इन्डिया में वो लोग इन्वेस्ट करता है, so overall उस चीज़ को manage करना is what I did for the four years that I was there, अब recession था ना, तो इतना कुछ सीखने को मिला है, because बुलते हैं आदमी की जब परिस्थिती बुरी होती है ना, तब जितना maximum होता है, उससे अपने को सीखने को मिलता है, and that is what was happening, so वो लोग recession में थे, अब recession में वहाँ पर तो invest कर नहीं सकते, तो इंडिया में कहाँ पर invest करना है, कैसे invest करना है, क्या returns लाके देना है, all of that was done, वो जो एक in-depth analysis किया ना, वो आप लोग के साथ share जरूर मैं करते रहूंगा, time to time, now you will not believe, जब 2010 में, जब मैं obviously job कर रहा था वापे JP Morgan में, तो इतना बुरा recession था वापे कि Florida, आप लोगे नाम सुना होगा, Florida, it's like a beach वाला जगा है, USA का, beach facing bungalow मिल रहा था तभी, 15,00,000 Indian rupees में, जी हाँ, इतना बुरा recession था, 15,00,000 रुपे, शायद आज से 10 सार पहले, थोड़े बहुत ज़ादा ही थे, बट फिर भी यार, मतलब 15,00,000 रुपे में, अगर Florida में beach facing house मिल रहा है, तो कौन नहीं लेना चाहेगा, इस तरह का recession था, बट तभी अपने को तेतना idea नहीं था, 15,00,000 रुपे जेब में थे, तो जाने दिया, बट दाट साओ, दाट साओ, दाट सिस्टम वाज, वो भी एक level देखा है, फिर एक high level भी देखा है, तो I think, मजा आएगा, वो सब चीजों को करने में, जूसरा, इडिस वरी इंपोर्टेंट तो आप लोगो यह सब्जेक्ट इंट्रेस्टिंग लगेगा, ठीक है, मैं आप लोगो मेरा एक बाक्या बताता हूँ, जो मैं यूजूली मेरे हर बैच के पहले बताता हूँ, जो SEMP में भी है, SFM के साथ, उसको दो बार सुनना पढ़ेगा, शाहिद शाम को भी, जसलीन बहुत है, ले लेना चाहिए था, तभी पैसा भी नहीं था, और तब पता भी नहीं था, यह 15 लाग का आगे क्या होने वाला है, यह 15 लाग का 10 लाग हो जाता, तो अभी तो ले ले लेते, 15 लाग का भी तो 1.5 क्रोर्ज हो गया रहेगा, but that's how the market is, वो टाइमिंग तभी नहीं बदा था, क्या होगा, क्या नहीं, and couldn't go ahead, चल्ड, अन्यवे, so JP Morgan का खाली में आप लोग एक आइडिया देता हो, के मेरा इंटर्व्यू कैसा हुआ था, द्यान से सुनना उस इंटर्व्यू के बारे में, so जब मैंने JP Morgan का इंटर्व्यू दिया था ना, so at that point in time, बहुत सारे questions मुझे finance related ऐसे पूछे गए थे, जिनका मैं जवाब नहीं दे पाया था, related to mergers and acquisitions, related to investment banking, related to all the financial market going on around the world, और तब मुझे realize हुआ, सर ले लेतें तो last week का trip उधर ही होता, अगर मैं वो ले लेता ना, तो ये पढ़ा ही नहीं रहा होता, तुम लोग अभी ये subject, क्योंकि तब इतना मैं पैसा कमा चुका होता, ये ही सब real estate में, तो मुझे लगता है चल भाई, ये लोग अभी ये सब पढ़ा के, क्यों अपना घला खराब करूँ, मस्त में चिल मारता हूँ ना, इतना पैसा डॉलर में कमा लिया होता मैंने, तो जो होता है अच्छे के लिए होता है, अभी मेरे जले पे नमप मत छेड़ कुँ, चल, so, anyways, coming back to my J.P. Morgan interview, so, J.P. Morgan में जब interview दिया था, तो interview में काफी सारे practical oriented questions पूछे थे, मेरे को investment banking और WhatsApp related, and मैं उनका जवाब, frankly speaking, बोलता हूँ, अच्छी तरह से नहीं दे पाया था, उस दिन मुझे realize हुआ कि यार, SFM पढ़ तो लिया है, but, कही ना कही, जब आप market में जाते हो न, as a chartered accountant बनके, तो उनकी expectations कुछ और होती है, वो expectations को भी meet करना बढ़ेगा, and उस दिन से मैंने सोच लिया था, कि मैं everyday basis पे, एक भी दिन ऐसा नहीं है, जिस दिन इस newspaper को नहीं पढ़ूँगा, जी हाँ, economic times, मतब, last 10 to 15 years, मुझे याद नहीं है, कब मेरी सुभा इसके साथ नहीं हुई है, मतब, this is life, and वो ही कुछ मैं चाहता हूँ, आप लोग के साथ भी हो, आज अगर आप लोग शायद ये, economic times खोल के पढ़ोगे, तो बहुत सारी चीज़े नहीं समझ मैं हैगी, but over a period of time, जैसे जैसे ये subject होते जाएगा, trust me, you will get a very very good grip on this also, ठीक है, जब मेरे को newspaper पढ़ना start करना था न, तो मुझे भी लगता था रहे यार, क्या newspaper पढ़ना है, boring and all of that, but तभी मेरे को, मेरे parents ने, पादर नहीं बोला कि, तो ऐसा कर ते लको किस चीज में interest है, वो पढ़ना चालूगा newspaper, बोला पापा मेरे को तो Bollywood रिकेट में interest है, जो है वो बोल रहा हूँ, I am a big Bollywood fan, तो पापा नहीं बोला, ठीक है बढ़ना था बढ़ना था बढ़ना चालूगा, जो लुकिंग बैक वाथ सो एवर, चलो, एन्यवेज, तो अप लोग पी ये चीज अपने अंदर इंबाइब करो, ठीक है, टॉपिक के उपर तो मैं आही रहूँ, बट ये थोड़ी बहुत चीज है, अगर आप लोग करना चालू कर दोना साथ में, यू विल बिकम अ वेरी बेटर चार्टेड अकाउंटेंग, आप लोग जब C.A. का एग्जाम क्लियर करोगे न, आप लोग के साथ शायद और कुछ 5,000 लोग वही एग्जाम को क्लियर करने वाले हैं, आप अपना एज कैसे लाने वाले हो, यही सब चीज हो से, ठीक है, तो वो भी कैसे डेवलप करना है आपके अंदर, वो स्पार्क कैसे डेवलप करना है, वो भी चीज में आपनों को बढ़ाते जाओंगा, and definitely, we will get things done and dusted. Okay, so that's how the system works, यह एक चीज हमेशा ध्यान रखना, कि खाली subject को नहीं पढ़ना है, subject को in-depth global analysis के साथ पढ़ना है, तो सर सब्जेक्ट में है क्या-क्या, सर वो तो बताओ, so चलो, आओ, let the game begin, so अपन करने वाले हैं subject जिसका नाम है SFM, strategic financial management, और as I told you, basic से मैं आप लोग को चीज़े करवाते जाओंगा, so even तो आप लोग ने अगर कभी SFM किया है, अच्छी बात है, मैं अभी फिलार बोलूँगा, उसको shift, control, delete मारके पूरा erase कर दो, मेरे से पूरा नया start, और अगर आप first time कर रहे हो, वाही वाह, फिर तो बाद ने कोई tension ही नहीं आपको, है कि नहीं, चलो, so SFM, strategic financial management, total ये आप लोग के लिए आने वाला है, 400 marks, and it is paper number 2 of CA final, क्या सब इस subject में आएगा, तो let me tell you guys, this subject consists of approximately 14 to 15 chapters, जी हाँ, तो कौन से है वो chapter, आप लोग को मैं बता देता हूँ, इन chapters को मैंने, 4 phases में divide किया है, ठीक है, पहला, जो मैं आप लोग को phase पराने वाला हूँ, उसको मैंने नाम दिया है phase 1, फिर आएगा मेरा phase 2, then is phase 3, and then we have something called as phase 4, तो what is going to be in phase 1, तो यहाँ पर अपन लोग करने वाला, चलो अपने क्यों इसको, ऐसे phase wise divide किया है, वो भी मैं आप लोग को अभी बहुत जल्द बताने वाला हूँ, तो 4 phase is what, तो आज के बाद आप लोग भी phase wise ही, SFM को view करोगे, ठीक है, बले आप लोग के लिए, institute के module के हिसाब से, yes, there are approximately 15 chapters, बट अपने लिए उसको phase wise ही, अपने को उसको view करना है, मैं अगर आप लोग को institute का, पूरा या पर idea देता हूँ, then here we have ICAI BOS, यह देखो आप लोग को, यह institute के, उससे भी मैं connect करवाता हूँ, here we have the study material, of CA final SFM, चब खुल जा सिम सिम, ठीक है यह, I think, Anyways, मैं आप लोग को यहाँ पर, एक एक जो phase है, वो बता देता हूँ, ध्यान से सुनना, first phase में, we are going to study, three chapters, पहला chapter, mutual funds, then we are going to do, portfolio management, then we are going to do, portfolio management, and then उसके बाद अपन करेंगे, valuation of securities, जी आ, यह तीन chapter होने वाले हैं, आपके first phase में, second phase में होने वाले हैं, next, चार chapter, जो है आपके, forex, कुछ भी अभी मत लिखना, कुछ भी मत लिखना, मैं जब बोलूंगा, तब पुरा का पुरा detail में, सब चीज लिखवा दूँगा, don't worry, उपर से और एक चीज, यहाँ पर मैं जो भी लिखवा रहा हूना, all of this will be shared with you, on my Google Drive, तो Google Drive का, आप लोगो लिंक मिलेगा आज, probably, and वो, I mean मिली गया होगा, तो वो Google Drive के लिंक के उपर, आप लोगो यह सारे के सारे notes, मिल जाएंगे, तो आप लोगो अलग से, मतलब notes भी यहाँ पर, मैं आपको दे दूँगा, फिलाल यह लिखने की ज़रूएट नहीं है, अचा कुछ students का question होता है, कि मैं भूल जाओ, उसके पहले आपको उधाल तो, कि सार अपन राइटिंग प्राक्टिस रखेंगे क्या, obviously, मतलब विदाउट राइटिंग, SFM के उपर, grip आना is next to impossible, तो हर एक चीज अपनों राइटिंग पर ही करने वाल है, and it is going to be, with proper concept, explanation and writing, तो अपन, करते ही रहेंगे हर एक चीज़ का, so don't worry for that at all, फिर बाद में है, international financial management, जिसको IFM बोलते है, and फिर है IRRM, interest rate risk management, यह चार चाप्टर आपके है, phase 2 में, फिर बाद में आता है, आप लोग का phase 3, phase 3 में, दो chapters है, कौन से है यह दो chapters, it is, mergers and acquisition, M&A जिसको बोलते हैं अपन पहार से, and फिर है corporate valuation, and last में है, आपके theory chapters, जी हाँ, theory chapters में आ जाता है, securitization, ठीक है, फिर बाद में आप लोग का आ जाता है, risk management, फिर बाद में आप लोग का आ जाता है, start-up finance, then there is a chapter, जा पहे आपका financial policy related चीज़े है, so यह, चार से और दो chapter है, आप लोग के theory के, तो यह जो chapters है, अब लोग का hardcore theory है, अब मैंने इसको, कैसे divide किया है, मैंने इसको phase wise divide किया है, क्यों ऐसा, because let me tell you, every phase, consists of 25 marks in the examination, और अगर आप the ultimate, 100 marks achieve करना चाहते हो, तो let's do it phase wise, so आप usually कोई भी paper का analysis करोगे न, मैंने किया है, और मैं आप लोग का भी बताऊँगा, तो approximately phase 1 से, 25 marks आएगा, again I am telling you approximately, ठीक है, phase 2 से आएगा 25 marks, phase 3 से आएगा 25 marks, and phase 4 से आएगा 25 marks, so बहुत strategically, बहुत smartly, मैंने ये phase को divide किया है, इस subject को phases में, so that आप लोग भी ये phase wise पढ़ोगे न, तो आप लोगो ये subject बढ़ा भी नहीं लगेगा, at the same time, एक flow में, आप लोग का ये 4 का 4 phases हो जाएगा, right guys, so ये 4 phases के हिससाब से आप लोग पढ़ेंगे, पहले मैं आप लोगो बढ़ाऊंगा phase 1, this phase according to me, and student perception, is like a medium phase, मतलब कुछ चीजे इसमें, you will find the easy, कुछ चीजे difficult, but very important phase, most important phase, मतलब मैंने यूज़ली देखा है, फिर बाद में आता है phase 2, this phase I will put it in the category of, क्या लग रहा है, क्या लग रहा है, क्या लग रहा है, student perception से ये difficult category में आता है, आप लोग को नहीं लगेगा, don't worry, but student perception जो एक general है, वो ये difficult phase में गिनता है इसको, फिर बाद में आता है easy phase, और फिर बाद में है आपका very easy and very scoring phase, which is your theory, जी हाँ, so this is how the whole subject is divided by me, ये बाला जो phase है ना phase 1, इससे अपन start करने वाले हैं, ये जैसा मैंने बुला medium, फिर difficult, तो ये जो starting के जो phases है ना, इसमें आप लोग का एकदम strong foundation, ले हो जाएगा, plus कोई चीज़ स्टार्ट करते हैं, तो एक अलगी जोश रहता है, and that's the reason, I am starting accordingly, तो सर आप एकदम difficult से क्यों start नहीं कर रहें, तो आप एसा भी नहीं होना चाहिए न, कि first day पर ही लगे, भाई ये क्या पड़ा रहें, तो इसके लिए, let's keep it managed, so medium से start करेंगे, तो एक challenge भी रहेगा, और फिर दीरे-दीरे right time पर अपन pick करेंगे, and then फिर easy और very easy, तो आराम से अपना निकल जाएगा, तो क्या आप लोग को ये phase का understanding आ गया, ठीक है, so आज से SFM, 100 marks आपके लिए, कितने phases में divided है, four phases में, ठीक है, what is the first phase, that will consist of three chapters, mutual funds, portfolio management, and valuation of securities, ठीक है, क्या in-depth इसके अंदर होने वाले, वो तो आपन लोग अलग से पढ़ने ही वाले, but as I told you, ये subject को अगर आप लोग इसी सब से करते जाओगे, then in that case, getting maximum marks is going to be a cakewalk, public सब एकसाद अपने उपर ले लेता है, and वो गड़बड हो जाती है, वो नहीं करना है अपने को, smartly ये subject को manage करना है, phase one, समझ गए, phase two, sir, forex derivatives, ये तो मदा अपने एक तब क्रीम है, यहाँ पर अपन लोग live trading भी करेंगे, जब अपन derivatives करने हाल है, पर गड़बड कर देते हैं, मुझे ज़रा पूछो तो, sir, क्या गड़बड कर देते हैं इधर, अरे नहीं नहीं, पूछो ना, एक बार तो बुचलो मुझे, sir, बताओ ना, sir, क्या गड़बड करते हैं, student लोग, ये वाले phase में, public ये वाला phase, पूप्शन में छोड़ देता है, यार, थियरी का जो phase दिख रहे हैं आपको ये, risk management, securitization वाला, ये वाला phase, public option में छोड़ देता है, क्यों एफा, क्योंकि उनको लगता है, कि, theory, तो अपना option में निकल जाएगा, थियरी तो अपना option में निकल जाएगा, तो वो क्या करता है, ये securitization, risk management, start-up, security analysis करके भी एक chapter है, तो ये 5-6 chapter है, खाली जादा नहीं है, 5-6 chapter है, तो उसको public option में छोड़ देता है, मैंने बोला, अच्छा, ऐसा है, क्या, अब मैं आप लोगों कुछ दिखाने वाला हूँ, और उसके बाद आप लोगों कुछ पूचूंगा, क्या ये phase 4 theory का, आप option में छोड़ोगे क्या, और मुझे फिर आप लोगा जो जवाब मिलेगा न, बस वो जवाब end तक आपको याद रखना है, बताओ मैं क्या बताने वाला हूँ, आओ ज़रा, आओ, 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 अब मैं आप लोगों को दिखा रहा हूँ, past papers, देखो, कुछ भी हो जाए, इतने भी अच्छी तरह से पढ़ लो, क्या न, इससे आप लोग past paper का analysis तो करते ही होगे, हाँ या न, या नहीं करते ही हो, बताओ मुझे, करते हो न, तो मैं आप लोगों के सामने, लाया हूँ, last 5 attempt के past papers, last 5 attempt के past papers मैं लेकर आया हूँ, ज़रा इन past papers को देखके, एक चीज मेरे को बताते जाना, question number 1 दिख रहा है आपको इदर, 1 A, 1 B, यह जो 1 C है, यह आपको question क्या दिख रहा है, मुझे कोई बताएगा क्या, मतलब सर हमारे को तो S F M का S भी नहीं आता है, हम कहां से बताएगे, अरे माना, बट कैना इससे मैं अगर आपको बूचू, यह practical या theory question क्या लग रहा है, तो आप मुझे बताएगा, जो दिखो, next page पे question 2 चालो हो गया, यह question 1 A, थोड़ा numbers दिख रहा है, practical लग रहा है, question 1 B, numbers दिख रहा है, practical लग रहा है, यह question 1 C, क्या दिख रहा है आप लोग को public, कहना इससे theory दिख रहा है, yes sir, अच्छा ठीक है, 1 C में आप लोग को theory दिखा, very good, 2 A क्या लग रहा है, practical sir, 2 B, practical, अच्छा 2 C आप लोग को क्या लग रहा है, बोलो बोलो चैल चैल, यह 2 C आप लोग को क्या लग रहा है, अच्छा theory लग रहा है, ओके बहुत बढ़िया, फिर बाद में 3 A, 3 B, 4 C आप लोग को क्या लग रहा है, अच्छा theory, अच्छा 5 A, 5 B, 5 C, अच्छा यह 5 C आप लोग को क्या लग रहा है, कहने का मतलब समझ रहे हो, अच्छा 6 A, 6 B, अच्छा यह 6 C आप लोग को क्या लग रहा है, correct, boss, बैठा बैठा, every question, का C पार, 6 questions आए है, multiply by 4, 24 marks, आप लोग के सामने था, all of theory, दुरुविन सुकला ने लिखा है, 20 marks, 20 marks नहीं राजा, 24 marks का आए है, पहले के टाइम पे क्या होता था पता है, आप लोग को, पहले के टाइम पे, question number 1, 2, 3, 4, 5, full practical, question number 6, पूल थेयरी, तो अपने को तो पता होगा, कि अपने को तो एनी 5, मनब टोटल 5 questions अटेंप कर रहा होता है, एक question, पूरा जो थेयरी का इंस्टीट भुषता था, वो अपन ऑप्शन में निकाल देते थे, इंस्टीट ने नोट किया ये चीज, अच्छा, हमसे हुष्यारी, इंस्टीट तो है ही, हुष्यार का, देड़ हुष्यार, इंस्टीट ने बोला, आओ, अब थेयरी ऑप्शन में छोड़ के बताओ, आओ, आओ, ब्रिंग इड़, तो नो, तेल में, इसमें अच्छा स्कोर करना ही है, समझ रहे हो तुम लोग, अगर मैंने यहाँ पे एक चीज बताई तुम लोग को, क्या बता है, कि मैं अगर यहाँ पे थेयरी देखा, अभी आप लोग पे पेपर दिखाया, 1A, sorry, 1C, 2C, 3C, 4C, 5C, 6C, समझ रहे हो तुम लोग, अगर आप ऐसा, थेयरी को बराबर करके जाओगे, 24 marks, guaranteed is what you are going to get, Got it guys, अब बोलो, थेयरी important है कि नहीं, अब आप बोलोगी कि सर, यह तो आपने एक attempt का दिखाया पेपर, ठीक है ना, तो एक attempt में आया सर, जरूरी है कि बाकी सर अटेंब में भी आएगा, तो चलो आओ देख लेते हैं बाकी सर अटेंब का भी, यह और एक attempt का पेपर है, यह कौन सा अटेंब का पेपर है, चलो देखते हैं ऐसा ही, July 21 का पेपर है, चलो, July 21 का पेपर देखते हैं, Question No.1 A, Question No.1 B, Practical, यह Question No.1 C, क्या दिख रहा है, Public, क्या दिख रहा है, Question No.1 C, Correct, है की नहीं theory, Commission No.2 पे आजआ, Question No.2 A, 2B, 2C, यह Question No.2 C, यह Question No.2 यहां पे start हो रहा है, Question No.2 C, क्या दिख रहा है, Main Features of Value at Risk Theory Question Public यहां पर ही गेम छोड़ देता है Public गोला क्या SFF practical practical अरे माना practical है कोई डाउट नहीं है उसमें बट भाई यह theory जो है ना 20-24 माक का Boss यह इतना important है अगर आप लोग को वो 75-80-85 वाला आपकड़ा cross करना है ना 90s में जाना है ना Then in that case theory आपको लिखे जाएगा तो इसके लिए इसको ignore मत करना And I am showing you the reason चलो question number 3A 3B, question number 3C देखो, क्या है question number 3C Again a theory I hope अभी आप लोग को idea आगया होगा Question number 4A देखा, 4B देखा 4C क्या है Again a theory Question number 5A देखा, Sir समझ गया Sir समझ गया, Sir समझ गया आप लिखे बता, क्या theory option में चोड़ोगे या theory पे कम focus करोगे क्या, लिखे बता, आज का आज ही मुझे promise चाहिए आप लोग की तरह से ताकि आप लोगों को दिखा पाऊ First Day के proof पे, ए, theory option में नहीं चोड़ने का है एके नहीं पूरा 4C, game over 4C, 5C, 6A, B, C यह देखो, 6C, क्या दिखा, क्या दिखा perfect तो please एकदम बराबर से करेंगे अपन लोग, अप लोग सब लोगो promise करना है, ठीक है और क्या होता है, theory usually last में करते मैं भी last में करवाने वाला हूँ तो तब तक थोड़ा कुछ student लोग, sir, theory है कर लेंगे खुझ से, यह attitude रखते है और वो खुझ से वाला time trust me, कभी आता ही नहीं है and then फिर वाद में exam के time पर आप panic हो जाते हो and you know, जो marks easy है class में करवाया है, sir, ने फिर भी वो आपन लोग बरावर से कही बार करके नहीं आपाते है and that is on account of that lack of discipline जिसकी मैं आप लोग के साथ starting से बात कर रहा हूँ, देखो मेरा ही बच्चा है जो SFM में, शायद 100 out of 100 भी लाएगा, बट मेरा ही कोई बच्चा शायद 30s में, 40s में भी लाएगा, क्यों वो difference है वो difference discipline का है, अगर आप end to end मेरा lectures attend कर रहे हो अगर आप जो भी चीज़े में आप लोग को बताने वाला हो, आने वाले आने वाले देट दो महिने में वो उसको आप follow कर रहे हो, then in that case there is no looking back whatsoever सर क्या आप homework दो के क्या, क्या आपको क्या लगता है, homework देना चाहिए hundred percent दोँगा, थोड़ा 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 थोड़ा, और उसको discuss भी करूँगा क्यों homework दोँगा, ताकि आप लोग का एक momentum बना रहे मेरे अलावा भी, so थोड़ा homework करेंगे, majority तो class में ही करने वाले, but again, कौन वो homework करके आप पता है, कौन वो discipline रखता है is going to change the game, so ball is in your coat, मेरी तरफ से मैं आप लोग को promise देता हूँ आज, मैं आप लोग को promise देता हूँ कि ये जो आपके expectations आपने मुझे बता है, इन सारे expectations के उपर मैं खरा उतरूँगा मेरे को आप से खाली एकी expectation आपने तो 8 रखा है, मैं एकी expectation रखता हूँ, 8 is to 1 का ratio रख रहा है पर discipline, discipline, discipline जितना मैं बोलू, उतना बरावर से करके आओ, that's it बस, क्या बलते हो, promise given to me thank you so much कूच option में ने चुटेंगे, please I want that attitude in each one of you और करेंगे ना, मैंनत करके इसको अच्छी तरे से करेंगे, मजा हैगा आप लोग को भी करने में and yes theory का तो मैंने पूरा का पूरा theory, अभी मैं आप लोग को बाद में last में बताऊंगा, पूरा का पूरा theory है ना, मैंने 15 page के अंदर complete कर दिया है, बोलो पूरा institute का module के साथ आप लोग match करना theory, 15 page के अंदर मैंने पूरा complete कर दिया, और क्या चाहिए अपने को, है कि नहीं, done चलो, ये एक मेरा part हो गया, ये paper मैंने July 21 का आपको दिखाए, चलो और एक कोई paper उठादे, कोई भी उठादे, कौन सा है ये my paper December 21 का, जुलाई के बाद December attempt हुआ था, बराबर है ये है, येस, so 15 पेज में, पूरा का पूरा एक घंटे में theory revise YouTube पे तो मैंने already डाल दिया, आप लोग attempt के ले भी में अलग से करवाँगा, बट पहले, class में उसको in-depth करेंगे दिखो, कोई भी चीज 15 पेज में या 1R में समझ नहीं है, तो उसके पहले अपने को थोड़ा महनत उसके पीछे डालना पड़ेगा, इं-depth समझ देगा, फिर वो चीज शॉट में करेंगे, तो कोई प्रॉब्लम नहीं ठीक है, पबलिक आज कल क्या चाहिए, सिधा शॉटकट पे जाता है इंस्टिटूट का भरसा नहीं है, पेपर में कुछ भी ट्विस्ट और डाला, तो इं-depth नॉलेज़ ही आपको काम आना वाला, वैसा दुरूबिन देखो बार-बार बोल रहा है, सर प्लीज यह 9.1 लिख लो यापे, कि सर बेसिक से बढ़ाना, सर, हम लोगो कुछ भी नहीं आता है, वैसे ही बढ़ाना, अरे हाँ, मेरे भाई, तो वो तो तु यहां से तु मेरे, अभी उससे ही तुझे समझ में आ जाएगा, तु बोलेगा ना, कि सर मुझे आता है, तो भी मैं तुझे बोलूँगा, नहीं, तुझे से बताना था, बस इतना है तुम से कहना, बस इतना है तुम से कहना, क्या, डिसिप्लीन रहना, मेरे भाई, डिसिप्लीन रहना, question 1, C, पीर बाद में यह देखो, question number 2 आ गया, पबले, 2A, practical, 2B, practical, 2C, okay, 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 3A, practical, 3B, practical, 3C, theory, samjigadoo, samjigadoo, okay, sir, okay, 4A, practical, 4B, practical, 4C, explain the pricing of the securitized instruments, then again, 5A, 5B, 5C, characteristics of venture capital financing, only theory, and simple, simple theory, आते हैं, but public करके हैं नहीं जाएगा, तो आपको simple भी difficult लगना चालू, चलो, I think, I have put my point very clearly, के theory को भी अपन उतना ही importance देंगे, because I know as student, I know as a student, मैंने खुदे भी SFM जब किया था था तो theory को almost ignore कर दिया था, but अब जब मैं यह paper analysis करता हुगा as a professor, तब मुझे realize होता है है, यह तो कितना important है, मतब वो जो difference है ना, 70 to 90 का, वो यह theory decide करने वाला है आपका, again last question theory, so इतना हर question का internal question theory है, so we all know how important it is, और जब paper difficult आता है ना, तो आप लोग का theory ही savior बनने वाला है, कुछ-कुछ practical question institute आपका ऐसा रिकाल देगा, कि difficult लगेगा, तो आप लोग को save कौन करेगा, यह theory आप लोग को save करेगा, कि हाँ भई, चल, manage हो सकता है, paper, ठीक है, so यह रहा, देखो, again question number 1, C, यह कौन से attempt का paper है भाई, May 22 का paper है, चलो, May 22, theory, so sir, समझ कैं sir, अब आगे बढ़ते हैं अपन, question 2A, 2B, 2C, ठीक है, okay, so मैंने आप लोग को एक idea दे दिया है, yes, absolutely yes, so theory is also equally important, so अब क्या कोई भी phase आप छोड़ोगे क्या, the answer is no, क्या कोई भी chapter आप option में छोड़ोगे क्या, the answer is no, you are excited to learn all the chapters, yes, और अगर यह 4 phases, end to end आप लोग ने बरावर किये मेरे साथ, end तक, I assure you that yes, 60, जो लोगों के लिए होता है, 90, वो अपने को अपने आप के लिए रख रहा है, that is the level that we need to reach to, ठीक है, आप लोगों अंदर से वो एक positivity रखना रहेगा, confidence रखना रहेगा, that yes, यह subject मेरे लिए game changer होने वाला है, for this group, या अगर आप दोनों group देने वाले हो, 70, 80, तो easily, 90 is what your aim should be, 90s and above is what your aim should be, जो possible है, एक, दो, तीन, चार फेस बरावर से करेंगे, definitely, definitely उस level पर पहुचेंगे, and करेंगे, perfect, done, so अब theory भी कितना important आपने को पता चल गया है, बाकी तीन phases, तो any which case अपन करने ही वाले, and phase को मैंने divide गया है, चार phase, chapter wise, I hope आप लोग को अभी पुरा का पुरा चीज clear हो गया, होगा, all right guys, चल डन, phase 1 में क्या आता है, phase 2 में, phase 3 में, phase 4 में, so phase 1 will be mutual funds, portfolio management, valuation of securities, उससे अपन start करने वाले अपनी journey, चल अब और एक चीज में आप लोग को बता दू, and that is about your paper pattern, so क्या होता है paper pattern, एक दम typical paper pattern है, all subjects, typical ICAI paper pattern is almost same, के 100 marks का आप लोग का paper आने वाला है, उसमें question number 1 compulsory होगा, जो 20 marks का होगा, और question number 2 to question number 6, में आपको करना है any 4, और ये भी 20 marks का होगा, ठीक है, अब usually, usually, ये जो इदर 20 marks आपको दिख रहा है न, ये 20 marks, 8 plus 8 plus 4, ऐसे करके आता है, यहाँ पे भी usually 8 plus 8 plus 4 करके आता है, बाट again I'm telling you, ये usual observation है, institute को चाहिए, तो ये 5 into 4 भी कर देगा वो, institute को चाहिए, तो 2 into 10 भी कर देगा, it can do anything, ये एक general institute ने जो पूछा है, वो मैं आप लोग को बता रहो, बाट क्या SI आएगा, मुझे नहीं पता है, अपन सब चीज के लिए ready है, 5 माक का भी question आने दो, 2 माक का भी आने दो, 10 माक का भी आने दो, 20 माक का भी आने दो, we should be ready for everything, बाट जो मेरा observation है, जैसे अब ये अगर आप लोग को, मैं ये paper दिखाऊ, then in that case ये देखो, paper कितने माक का देखो, ये 6 question, 8 plus 8 plus 4, 20 माक का भी आ रहा है, अगर मैं आप लोग को ये question दिखाऊ, देखो 5A, 8 माक, 8 माक, 16, 5C, 4 माक, समझे रहो, समझे रहो, वैसा, say for example 4, या पे भी देखो division देखो, ये 9 कर दिया है, इन्होंने, 9 plus 7 plus 4, तो ऐसा थोड़ा बहुत, internal उपर नीचे, वो लोग करते रहते है, ओर एक paper में आप लोग को दिखाऊ देता हूँ, ये देखो, question number 6 है, 8 plus 8 plus 4, वैसा, राइट, उसके बाद और एक question देख लेते हैं, say, question number 5 है, ये देखो, 8, sorry, क्या आने वाला है आप लोग के paper में, so ये 8 को कभी-कभी, 10 भी कर देंगे, 4 भी कर देंगे, and you will get the answers, okay guys, गच्चा है, चलो, so, now, अब मैं आप लोग को बताने वाला हूँ, कि अपना approach क्या आने वाला है, which is most important, देखो, एक तो आपने लोग जो subject कर रहे है, SFM वो तो है ही, बरावर है, उसमें मैंने अभी तक आप लोग को institute का एक idea दे दिया, कि मैं institute के total around 14-15 chapters है, वो सारे अपने को करना है, but उसको मैंने tactically phase में divide कर दिया, phase 1, phase 2, phase 3, phase 4, ठीक है, institute, कब-कब कैसे-कैसे questions पूछ रहे है, उसका अपनों ने idea ले लिया, institute का एक paper pattern ले लिया, अब ये सब को manage करना किसको है, आपको और मेरे को manage करना है, तो अगर अपने को ये चीज़ manage करना है, then in that case, it becomes very important, कि what is going to be our approach, to fight with ICAI, वो जो अपने को magical numbers लाना है, 80s का, 90s का, वो magical numbers लाने के लिए, अपना भी तो approach बहुत sorted होना चाहिए, so चलो, मैं आप लोगों को बता देता हूँ, our approach to SFM, जी हाँ, अपना approach क्या होने वाला है, इस subject को लेके, is now what we are going to do, let the game begin, बादेव एक बार re-login कर ले, so I think तेरा हो जाएगा, problem नहीं आना चाहिए, चलो गए, so our approach to SFM, is going to be this, सबसे पहले, can I say अपना जो books है, वो एकदम up to date, और perfect होना चाहिए, क्योंकि end of the day, आपन लोग पढ़ने वाले, वो books से ही है, तो चलो आप, आप लोग को, दिखा देता हूँ मैं, जो book आप लोग को मिलने वाला है, SFM के लिए, and, जी या, मैं start करने वाला हूँ, जो chapter से, उसके उपर, आप लोग को, यहाँ पर मैं लेके जा रहा हूँ, so pay attention, this is going to be, the book, that you are going to get, का आप module open करोगे, तो वो module में भी, आप लोग को, यही चीज़ दिखेगी, yes, so, let's try, यह देखो, यह है, ICAI का module, and यह ICAI के module के, इस आप से total, देरार कितने chapters, 14 chapters, financial policy, जैसे आपन लोग ने इसको, theory में डाला है, risk management, security analysis, यह तीनों को theory में डाला है, security valuation, portfolio management, mutual funds, इसको phase 1 में डाला है, याद आया सब, so, ऐसे करके total, there are 14 chapters, and यह 14 chapters में, अगर आप देखोगे, chapter number 7, it is mutual funds, so, as per ICAI module, मैंने भी अपनी book का numbering, ऐसे ही दिया है, as per ICAI module, तो आप लोग को उस चीज़ का फिर बाद में, automatically, चीज़े ध्यान रहती जाएगी, alright, okay, इसमें, यह phase में, यह phase 1 में आता है, 3, plus 4, 7, plus 2, 9, and यह 5 chapters, जो आप लोगों दिख रहे हैं, वो है, theory के, इसमें आप लोगों खाली, इसके लिए उनको theory में डाला है, इसमें जो practical है, वो भी अपन लोग साथ में कर लेंगे, alright guys, so our approach to SFM, सबसे important is, the books that you are going to get, and यहाँ पर अभी आपन लोग बात कर रहे हैं, अपनी optimized book का, जिसमें, मैं क्या-क्या coverage कर रहाने वाला हूँ, वो आप लोग को बता रहा हूँ, तो सबसे पहले आता है, chapter name, as per ICAI module, तो यह आपन लोग का chapter, start हो गया, फिर बाद में आप लोग को दिखेगा, motivational quote, देखो, regular basis पे, जैसे यह, paid पौधों को, पानी देना ज़रूरी है, ताकि वो जिन्दा रहे, वैसे इंसान को motivation चाहिए, ठीक है, और वो यह आप लोग को quotes, read करके आएगा, पहला quote मैंने Steve Jobs का लिखा, he is my favorite leader, he is almost next to God to me, so मैं इनको बहुत follow करता हूँ, तो इनका एक quote है, don't let the noise of others opinion, drown out your inner voice, जैसे यह तो ही quote लिखा है, ऐसे read करते रहना, आपको motivated रहना, motivate करते रहना, फिर उसके बाद मैं आप लोग को दिखेगा, marks allocation of ICI, past exams, जो anyways आप करने वाले हो, बट आपका time अब हम waste नहीं करेंगे उस चीज में, हमने यह चीज आपके लिए already करके रखी है, so past paper analysis is what you are going to get in the book immediately, so यहाँ पर मैं लिख देता हूँ, past papers analysis, past papers analysis, एई, समझे यह everyone, उसके बाद में आपको इस book में और क्या मिलने वाला है, तो आपको मिलने वाला है study mentor, a very very important concept, जो हम introduce, हमने introduce किया था है SEMP में, and now I am introducing here as well, तो क्या है exactly यह study mentor, so क्या होने वाला है study mentor में, आओ मैं आप लोग को बताता हूँ, listen, study mentor में, आप लोग को जो भे इस chapter में, जितने भी theory, practical, जितने भी concepts है ना, वो सारी चीज़े यहाँ पे, एक birds eye view के तोर पे मिल जाएगी, क्या होता है बता है कि कोई chapter अपन start करते है, फिर उसके end तक पहुचते है ना, तो भूल जाते है starting में क्या था, तो यह study mentor आप लोग को याद दिलाते रहेगा, दूसरा जो study mentor का काम है, वो है आपका friend philosopher and guide, और वो आप लोग को हर बार याद दिलाते रहेगा, कि भाई पढ़ाई कैसा चल रहा है तेरा, जब आप first time पढ़ोगे ना, तो एक tick mark करोगे ऐसे, तो मेरे साथ जब आप लोग का हो जाएगा, तो आप लोग यह first tick mark करेंगे, फिर मैं आप लोग को बोलूँगा, चलो घर पे revise कर लो, test देना है, तो यह जब आप करोगे second tick आजाएगा, फिर जब आप वापस से अपने आपके लिए revise करोगे third tick, फिर exam के जब एक दो दिन पहले revise करोगे, four tick and five tick, यह जो tick वाला system है ना, please इसको religiously follow करना, discipline से follow करना, and अगर यह पाचो tick हो गए, तो इसका मतलब definitely you are on the right track, Ayushi Goyal is saying, sir it helped a lot to me in SEMP also, and I'm sure SFF में भी एचीज आपको बहुत help करने वाली है, so जैसे-जैसे मेरा होते जाएगा, मैं भी tick करवाते जाओंगा, at the same time आपको भी चीज़े ध्यान में रखनी है, कि आप जब revise करते जाओंगे, you are doing this, in fact मैं तो students को बोलता हूँ कि boss, आप लोगा कोई charter हो जाए, और 3-4 ticks हो जाए, तो आप लोग मेरे को इसका screenshot या ये share करते रहो, so that it is useful in general to you, and मेरे को भी एक idea रहेगा, कि हाँ भी आप लोग की चीज़े right track पर चल रही है, या नहीं चल रही है, ठीक है, so please इसको करते रहो और देख लो, आपको मैंने या पर लिखके बताई दिया है, अगर आपको first attempt में pass होना है, तो तीन बार तो इसका tick होना ही चीज़े, हर concept का और हर sum का, but आपकी सोच और बड़ी है, rank लाना है, अगर आपका एकी group बचा है, तो आपके लिए rank हो गया, getting 75 to 85 marks in this subject, but अगर आप बोलते हो नहीं सर, हमको तो 90-95 cross करना है, then in that case, वो fifth वाला B box आपका ticked होना चाहिए, I assure you, you will be able to reach to your dream very very soon, तीक है, so यह study mentor है, हर subject के start में आपको यह study mentor मिलेगा, आपको religiously promise के साथ, इसको fill करते जाना है, and जैसे जैसे आप इसको fill करते जाओगे, आपको भी एक confidence आएगा, कि yes सही है, plus इसको और कैसे use कर सकते, तो आप इसमें आप चीज़े highlight कर सकते, say for example, आपको लग रहा है कि यार, यह वाला question number 14 है ना, बहुत important है exam के लिए, आपको लग रहा है कि यार, यह ना question number 28 बहुत important है, question 37 बहुत important है, तो आप इसको highlight करके रख लो, ठीक है, अब जब आप exam के लिए आओगे, so say for example, आप FR का exam देके आओगे, उसके बाद में one and a half day है, आपको पुरा यह subject बढ़ना है, but obviously उस दिन सारा का सारा, तो आप पढ़ नहीं पाओगे, तो आपने यह जो important वाली चीज़े mark की है, then in that case, वो important जो भी यह टिक mark है, उससे you will be able to go to that page number, immediately वो question को solve किया, और आप लोग का काम हो जाएगा, got it guys, got it guys, so this is how the whole system works, so यह आप लोग को again, एक additional benefit है, आप लोग के पास जो highlighters होते हैं, उससे आप लोग को जो लग रहा है important है, मैं भी आप लोग को time to time बताते जाओंगा, कि हाँ बई चलो question 44, November 20 में आया था, अब आ सकते हैं आपके attempt में important है, so आप लोग को important mark करते ना है, exam time पे without fail उतना revise करके जाना है, आपके concepts याद हो जाएंगे, आपको you will be able to solve the paper in a smooth manner, एक समझे हो everyone, clear है, so यह आप लोग का next is हो गया, क्या next is मैंने लिखा है, study mentor, क्या study mentor आप लोग के लिए helpful होगा, क्या the answer is है, yes, क्यू study mentor आप लोग के लिए helpful होगा, because जो planning है, किसी भी ranker को, या आपके professor को, या student को पूछ लो जिसने exam पास किया है, planning is of utmost important, planning is like input, जितना अच्छा आपका input planning होगा, उतना अच्छा आपका output marks exam में आएगा, so study mentor जितना अपना tick होते जाएगा, समझे रहे हो, उतना आपका practice होगा, और जितना practice होगा, उतना आदमी perfect होते जाएगा, वो particular चीज में, so I hope you guys are very clear, and we will do this very very religiously, done guys, yes, so study mentor, उसके बाद में आ जाता है preview, इस chapter में अपने को क्या-क्या पढ़ना है, उसका एक, diagrammatic presentation, introduction to mutual fund, mutual fund कैसे establish होता है, क्या types of schemes है, क्या-क्या mutual fund के options है, classification of mutual funds, सब चीजे इसमें आ गई है, ठीक है, सब चारूल का एक question है, can we also do module along with your books, the answer is no, see, आप लोग को फिर module करने की ज़रूरती नहीं है, अगर आप लोग ये book कर रहे हों तो, क्यूंकि by default, module के तो सारे questions मैंने इसमें ले लिया है, module का theory, जो exam के लिए important है, सारा का सारा मैंने ले लिया है, formulas, मैंने इसमें सारा ले लिया है, जो institute ने तो अलग से दिया भी नहीं है, institute ने तो ऐसा preview भी कुछ भी नहीं दिया है, इसी में मैंने अलग से RTP and past paper questions भी ले लिया है, जो institute ने module में नहीं दिया है, तो ये book तो module से एक level उपर हुआ ना, module का तो है ही by default इसमें, बट उसके अलावा भी सब है, अब आप लोगे sir, module में institute ने जिस हिसाब से solve किया है, तो मैंने ये module का ये answers यहाँ पे लिया है, तो आप लोग को tension लेने की ज़रुदत ही नहीं है, मैं आप लोग को easy way में भी बताऊंगा, और ये module का जो है, यहाँ पे वो तो आप लोग के पास चीज आई, see the whole point of making this exhaustive book is simple, कि आप लोग को और किसी चीज का या book का refer करने की जबरत ना पड़े, एक ही book हो, एक ही one stop shop हो, तो एक ही चीज को ढंक से, बार बार पाँच बार करो गया ना, सारे questions, every single word of question of module is being taken in this book, उसके साथ RTP past paper भी ले लिया है, तो साथ में जब इतना सारा चीज मिल रहा है, तो अपने को क्यों फिर module पर जाने के जबर है, टेंशन ही नहीं है, थेयरी ही है, module का already ले लिया है, अभी वही सब बताते जाओंगा आपको, अब यहाँ पर मेरे पास आगया preview, प्रिव्यू, आप लोग जैसे आप लोग देख रहे हों यहाँ पर, types of schemes, options of mutual funds, classification of mutual funds, plans related to mutual funds, यह सारी चीज़े, देखो इधर formulas है आप लोग के लिए, कोई revision के लिए, यह सारी चीज़े, यहाँ पर मैंने आप लोग को देखी है, यह आगया आपका इधर, क्या आगया आपका preview, चैप्टर समरी प्लस फॉर्मिलाज, क्या है यह मेरा प्रिव्यू, चैप्टर का समरी, प्लस फॉर्मिलाज एक जगा पर, अब सिर्फ मैं mutual funds करवाऊँगा, जब मैंने mutual fund पूरा करवा दिया, तो आप revise करोगे, जब आप यह mutual fund को revise करोगे न, तो आप लोग preview पे जाओगे, आप लोग को सारा mutual fund याद आ जाएगा, सारा mutual fund आप लोग को याद आ जाएगा, समझे, यह सर्, फिर मैं आप लोग के साथ करवाने वाला हो, एक बहुत important चीज, जो अपर लोग बनाएंगे book में, and this is going to be student notes, जी हाँ, यह कौन बनाएगा पता है, यह बनाओगे आप, मेरे help के साथ, मेरे support के साथ, क्या आप लोग ने एक चीज नोट के है अभी, अभी अगर आप लोग ने इतने सारे exams दिये होंगे, Intel के exam दिये होंगे, final तरक पहुचे हो, कि हर एक question में, कुछ ना कुछ नया सीखने को मिलता है, कि आप लोग ने यह चीज और जाव की है, क्याना इसे हर एक question में, कहीं ना कहीं अपन लोग कुछ अलग formulas यूज करते हैं, correct, तो वो जितने भी formulas हैं, हर एक question में जो अपन लोग notes बनाते हैं, या कुछ assumptions डालते हैं, या कभी का बार कुछ उससे यह question से क्या सीखने को मिला, उसका एक self-written student notes अपन बनाएंगे, at the end of every session, और end में, end में क्या होगा, पूरा का पूरा student note जब chapter खतम हो जाएगा, तो आप लोग के पास एक साथ ready हो जाएगा, समझे तो लोग, तो student notes के लिए में आप लोग को बोलूँगा, एक अलग नोटगू की रखना, जैसे जैसे अपन लोग कोई question करते जाएगे, हर question में कुछ ना कुछ ना आते जाएगा, तो say for example, dividend is always given on face value, तो यह अपन लोग का एक point आ गया, तो मैंने लिख दिया dividend is given on face value, dividend yield is calculated based on market price per share, तो उसका formula है DPS upon MPS into 100, तो यह formula आ गया, वो चीज़ मैंने student notes में डाल दी, तो ऐसे, say for example, मैं mutual fund में 50 questions solve करने वाला हूँ, तो कहना है 50 मेंसे से 35 sums नहीं होंगे, 15 sums repetitive होंगे, तो वो 35 sums से मैंने क्या formula सीखा है, मैंने क्या नया learning सीखा है, मैंने क्या point सीखा है, उसको मैं अलग से student notes में develop करते जाऊँगा, और जब यह student notes end में develop हो जाएगा, तो जब मैं कोई chapter revise करना होगा, मैं फटाफ़र student notes revise कर लूँगा, और फिर बाद में फटाफ़र question and answer solve कर लूँगा, making things easy, and exam के time पे भी, मैं वो student notes को use करूँगा, मेरा काम फटाफट हो जाएगा, तो कैसा लगा आपको यह idea, क्या आप लोग इसको implement करोगे, क्या आप लोग इसको implement करोगे, the answer is yes, but इधर मैं आपको डालता हूँ सबसे बड़ा point, यह जो student notes है ना, यह मेरे पास readily available है, last batch में भी मैंने करवाया था, तो वहाँ पे भी student ने लिखा है, बरावर है, तो मेरे पास readily available है, but let me tell you, यह student notes, मैं, जो मेरे पास readily available है, वो मैं आप लोग को दूँँगा ही नहीं, मैं चाहता हूँ, हर lecture में, जो आप लोग नहीं सीकर वार, आपको important point लग रहा है, वो आप मेरे को बोलोगे, और वो ही मैं लिखूँँगा, आप देखे तो सही, आप लोग के points भी आप लोग बरावर बोलते होगे नहीं, हर चीज अगर मैं plate पे दे दूँगा ना, then in that case आदते बिगड जाए, मेरे पास तो available already, सिधा दे सकता हो मैं, बट मैं वो नहीं करूँगा, I want you to tell me, सर, ये वाला question में सर, ये वाला point है, please student notes में add कर देते ना, सर ये वाला formula सीका सर, student notes में add कर देते ना, सर ये तीन formula से सर student notes में आ जाएगा, क्या चलेगा, क्या, ये हुई ना पार, जब ऐसा interaction होगा, जब आप लोग का initiative लोगे, तब बनेगा ये student notes, इसलिए नाम ही आपका रखा है, are you ready for this, ये आपको लगता है, नहीं सर, चुप चाब आप आपका जो student notes आपका बनावा है, आप हम लोग को दे दो सर, हम लोग को याद नहीं रहेगा, हम लोग याद नहीं दिला पाएंगे, आप उझे बताओ, क्या strategy चाहते हैं आप, संकल्प शूट गिव यू, SK शूट गिव यू, और you will dictate, and I will use it, फिर आप लोग भी उसको यूज़ कर वे, क्या लगता है, येस, निराली भी बोल रहे हैं सर, we will prepare it on our own, exactly यही attitude चाहिए मुझे, यह attitude बहुत important है, ठीक है ना, देने के लिए दे सकता होना, क्या मतलब है, है ना, फिर कब आपन सीखेंगे, कब अपना writing practice होगा, देखो एक तो मैं formula derive करूँगा, फिर आपन sums solve करेंगे, तो formula देखेंगे, फिर आप student notes में लिखोगे, उधर का उधर ही तीन बार हो जाएगा, revise करने का tension ही नहीं, यह एक subject है, on the spot class में आप लोगा game over, बाकी subject में आप ज़्यादा time दे पाओगे, उसका benefit है आपको यह, समझ रहे हो, समझ रहे हो, done, so we'll do on our own, but class में ही करेंगे, मैं यह नहीं बोल रहा हूँ कि आप अपका घर पर करना, नहीं, class में ही करेंगे, but मुझे बताएगा कौन student notes में क्या आना चाहिए, yes, you will tell it, Abhishek, bye, yes, done guys, we'll do it together, but your inputs, my output, your inputs, my output, फिर end में मुझे कुछ लगा, क्यार ये point तुम लोग ने बोला नहीं, तो मैं उसको मैं अलग से add करवा दूँगा, but 95% तुझे student notes, तुमारी मैनाज से बनेगा, ठीक है, done, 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 great, और class में ही बनाएगे, मैं आप लोग ऐसा नहीं छोड़ने वालों कहरे, इसका student note अलग, उसका student अलग है, student note अपना common ही बनेगा, but आप लोग के inputs है, तो शायद कभी आयूशी कुछ अपना input दे देगी, कभी भरत दे देगा, कभी रोहन दे देगा, अभी प्रतमेश दे देगा, अभी अभी अभिशेक दे देगा, ऐसे करते करते ही, आप लोग का, जब cumulative thought process आएगा, उससे बनेगा, ये student note, सबको उसका पाइदा होगा, राइट, एक नंबर अप्रोच, देखो ये अप्रोच, सफल या successful तब भी होगा, जब आप लोग का, 200% commitment दिखेगा, ठीक है ना, क्योंकि ये मैंने आप लोग के ओपर चोड़ा है, डन, ओके, moving on, moving on, फिर और क्या चीज है इस चीज में, तो ये हो गया, ये student note से, इसमें आप लोग मेरी help करने वाले हूँ, और फिर हाज आता है, अपना chapter start, अब कोई भी chapter बढ़ाने के पहले, मैं आपको practically link करना चाहता हूँ, तो यहाँ पर अगर में को mutual fund कराना है, तो मैं आप लोग को बता रहा हूँ, मुझे राकेज जुन-जुन वाला भी बनना है, मुझे गोल्ड भी खरीदना है, मुझे real estate में भी डालना है, बढ़ मेरे पास इतना पैसा है ही नहीं, तो मैं क्या करूँ, तो उसका solution है mutual fund, जहाँ पर जरूवत है, वहाँ पर मैंने चीज़े diagramatically भी ली है, समझे अच्छा एक और student notes में जो आएगी, हो है mathematical tricks, आप लोगों को पता होगा, कि कुछ चीज़े अपनों shortcut से calculate करेंगे अपने calculator पे, उसका भी क्या working है, वो अपनों लोग student notes में लिख लेगी, ताकि आपके पास सब चीज़ एक ही जगा पे रहे, वल्द है पॉबलिक, राइट, पर्फेक्ट, ड़न, अब यह मैंने एक आइडिया दिया है कि, आप यह प्रेक्टिकल थिंग वर्क्स, फिर बात में इदर आजाओ, यह आगया आपका module का theory, what are mutual funds, who can invest in mutual funds, NAV का formula, क्या invest करना चाहिए आपने को, अब यह देखो, यह जो institute है, how to establish mutual fund, wording institute का ही है, बट institute ने एक दम theoretical way में दिया है, उसको मैंने practically, एक table में convert कर दिया है, for your ease, कहीने मिलेगा आपको यह, for your ease, अब practically जब आप यह table देखोगे न, तो यह table से, आपको पूरा का पूरा, establishment of mutual funds पता जो जाएगा, और यह आप institute का module को न, आप, you know, you'll get confused, because उनना ने बहुत जादा उसको theoretically दे दिया, तो वहाँ पे जापे मुझे लग रहे है, कि यार, उसको थोड़ा, tabular form में देना चाहिए, या वैसा, वो भी मैंने यह आपर अप्रोच, उसको किसी साब से कर दिया है, so that it becomes easy for you, अब जैसे benefits and drawbacks of mutual funds, module में देखोगे, तो यह ही points है, but उननोंने, unnecessary, बहुत सारी जीज़े डाले है, अब अनने इसको रखाया है, concise to the point, जो institute को exam में चाहिए, right, so theory पूरा covered है, in a easier pattern, tabular way whenever required, और एक systematic format में, मैंने उसको present कर दिया है, so that आप लोग के लिए काम easy रहे, so module का जितना भी theory है, जो आप लोग बोल रहे थे, जो चारूल I think बोल रहे थी, उसके हिसाब से भी सारा इधर अपने पास काम आ गया है, so theory, plus उसको मैंने diagramatically present कर दिया है, so diagrammatic presentation, plus आ गया आपका practical question, अब यह theory तो हो गया, बरावर है आप लोग को जो चाहिए था, हर एक point का theory आप है, अब open कर लेना आपका module, और compare कर लेना mutual fund का, जो मैंने भी इधर theory दिया, और आपके module का theory, अगर module में 10 theory की चीज़े है ना, तो 10 चीज़े तो है, उसको simplify करके, और कुछ चीज़े add करनी है, वो भी मैंने यहाँ पे कर दिया है, तो आप लोग को tension लेने की, किसी भी चीज़ की जरुएत नहीं है, अब जैसे यह है, institute ने यह ना, खाली यह theory लिख दिया, बट इसको diagramatically याद भी तो रखना पड़ेगा, किसमे dividend मिलता है, नहीं मिलता है, उसको low, मैंने tabular form में भी डाल दिया है, even in a better way, and you can try it out, PDF आप लोग के पास है यह chapter का, दे दूँगा मैं अभी, मेरे telegram channel पर अभी का भी upload कर दूँगा, at the same time, आप लोग को पास module भी है, compare कर लेना, you will get your answers, वैसा, अब, theory हो गया, जब जब जहां जहां पे भी, मैंको formulas डालने है, वो formulas डाल दिया है मैंने, formulas से related कुछ जो भी points to be noted है, वो मैंने यहां पे डाल दिया है, तो यह सारी चीज़े यहां पे आप लोग के पास आ गई है, अब आते हैं practical question के उप़ा है, practical question, साथ में उसका institute के module का solution, वो भी आपे मैंने दे दिया, यह अपन solve करेंगे, class book में solve करेंगे, एक question जो आपको यहां पे दिख रहा है, चन चन के question को solve करेंगे, अब मैंने क्या क्या है question के साथ साथ में ही, मैंने लिख दिया है कि यह question किस चीज़ का है, तो first time में तो आपको नहीं समझेगा, बड़ जब आप revise करोगे, तो आपको समझेगा, अच्छा, यह calculation of 9-8 instrument वाला question है, क्या यह exam में आया है, क्या हाँ यार, May 2010, May 2014, May 2016 में यह exam में आ चुका है, यह उसके बाद, अरे calculation of unit price का question है, यह क्या यह exam में आया है, क्या हाँ, यह वाला question देख, ICWI के exam का question है, क्या चीज से related question है, funds के return से related question है, कुछ मुझे additional points डालना है, जो institute के module में, इंस्टीट के module में ना, वो लोग ने इतना solve कर दिया, बट मुझे लग रहा है, यह sufficient नहीं है, तो यह लो भाई, यह लो भाई, अलग से एक note बना दिया, यह, तो भी वो चीज मिल जाएता, एई, समझे everybody, कैसा लग रहा है, excited everybody, to get the book in your hands, and get started, yes, हो गया, अब आप लोग institute के module से यह compare कर लो, एक-एक question covered, with the solution, जैसा आपको चाहिए न, इस आप लोग बोडूल का यह answer चाहिए, लो, और उसको simplified way में, तो मैं आप लोगो बूप में solve, करवाने वालो, सब चीज आप लोगो के पास available हो जाएगी, right guys, done, so this is how the whole system works, perfect, done, एक-एक question, institute का एक-एक question included है, क्या concept के ओपर है, वो हर एक question के बाजु में लिखा है, किस चीज का वो question है, ठीक है, तो चरब, ये वाला चीज हो गया sir, हो गया sir, perfect, no problem, but अब sir, module के अलवा, आप क्या करवाने वाले हो, तो आपको क्या चाहिए, module के अलवा, आप बोलोगे sir, RTP, आप बोलोगे sir, past paper का question, ये लीजिए, आपके सामने आ रहा है, ये लो, past paper question, आपको चाहिए, मैं 22 का वापस एक, क्या type का question है, वैं dividend paid and annualized return, ये लो, solution भी है, yes sir, past paper काउन सा, sir, December 21 का है, ये लो, समझे यो, sir, July 21 का है, ये लो, dan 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 everybody, आगे आपका past paper भी, इसी में, RTP भी, सब include मैंने कर लिया है, so, ये रहा, plus past paper का कुछ theory question है, वो भी मैंने याप पे include कर लिया है, so, you don't have to do, anything else, after this, I hope, I am very, very clear guys, please एक बार confirm कर लो, सब लो, done guys, so, ये यहां के साथ, मैं लिख देता हू, theory, plus diagrammatic presentation, plus practical question, but ये practical question, मैंने कहां कहां से pick up किया है, मैंने pick up किया है practical questions, आपके module में से 100%, आपके past paper में से 100%, आपके RTP में से 100%, plus मेरा खुद का कुछ तड़का होगा, या मुझे old PM में से कुछ लेना है, वो भी मैंने खुद से अलग से ले लिया है, जै कुमार, या तो we will solve it in the class itself, don't you worry brother, ये ये दुरुविन, a lot of efforts has gone, इसके लिए मैं बोल रहो हो तो, हमारी तरफ से हमने किया है, अब तुम लोग भी ये same efforts, reciprocate कर दोगे न, मजा आ जाएगा marks में, तो आप लोग को स्टार्टिंग में, पास्ट पेपर का एक अनलिस मिल गया, तो आपको बता चलिया, कितने marks का क्या आने वाला है, study mentor for your planning, preview chapter summary, plus formulas, कहीं नहीं मिलेगा आपको ये, कोई इतना आपको ये चीज़ करके नहीं देने वाला है, because I am giving you a authored book, so it is my responsibility कि आप लोगो साथ साथ में देते जाओ, student notes, theory, diagrammatic presentation, practical question, इस practical question में, क्या module आ गया, yes sir, क्या past paper आ गया, yes sir, क्या RTP आ गया, yes sir, sir, बस sir, इतना पढ़ लेंगे बहुत हो गया sir, इससे जादा क्या ही पढ़ेंगे, क्योंकि आप लोगो concept कर लोगे, इतने सारी questions पढ़ लोगे, more than sufficient है, अब institute suppose कोई दूसरा question पूछता है, same, ना module का, ना RTP का, ना past paper का, तो भी problem नहीं है, अपना तो concept clear है न, और मैं तो चाते ही हूँ, institute कुछ अलग ही पूछे, बट अगर आपका concept clear होगा, तो you will be able to manage the question, प्लस कुछ institute questions पूछे गए, अपने खुद के material में से भी, वो तो अपनों में करे लिया है, and we'll be able to manage it, प्लस theory भी institute पूछे गए, वो भी अपनों कर लेंगे, I think done and dusted हो जाएगा, but all of this will be done in the class with your discipline, तो ये तो सब में देखो, चीजे जो भी है, सारी आप लोग के पास, एक जगे पे one stop shop available, अब बस इसको अपने को properly करते जाना है, and we'll be able to manage it, फिर बाद में, जब आप लोग के sessions complete हो जाएगा, तो आप लोग के exam time पे क्या मैं support करूँगा, the answer is yes, sir, how will we get your support, definitely आप लोग को theory, plus practical का मैं, revision lectures दूँगा, चाहिए ना, yes sir, plus at the same time, exam के day पे, अपन लोग कर लेंगे, एक marathon session, so that सब चीजे, revise हो जाएगा, got it guys, क्या अब आपको एक feel आ रहा है, जैसे दुरूबिन ने बोला था sir, point number 9 लिको ना, कि आप basic से करवाओगे, क्या आपको लग रहा है, चीजे basic से होने वाली है, आपको बोलने की भी ज़रूवरत नहीं, मतलब आप fresher हो, या आपने कभी पढ़ लिया हो, उसे कोई problem लिए, मैं आपको चाहता हूँ, एक कोरा कालगस पे, एक अपनी बात हुई थी, टेस्ट को लेके, तो सर्ट टेस्ट सपन कैसे, कंड़क करने का प्लान है, तो वो भी मैं आप लोग के साथ, डिसकस कर लेता हो, ये थोड़ा high level का प्लान होगा, चाहिद इंडिया लेवल पर अपन लोग ये टेस्ट कंड़क करें, बट इसमें मैं क्या करने वाला हूँ, बट इसमें मैं आप लोग को बताता हूँ, सर्ट ये टेस्ट इंक्लूडेड है या पेड होगा, वो सब आप लोग को time to time inquiry, आप लोग को चीज़ें मिलती रहेगी, बट मैं आप लोग के total 5 टेस्ट लेने वाला हूँ, कितने टेस्ट लेने वाला हूँ, 5 टेस्ट लेने वाला हूँ, phase 1, phase 2, phase 3, phase 4, और उसके बाद full SFM, गॉरेड गाइस, यह 5 फेस्ट यह 5 पेपर में लेने वाला हूँ, तो अब जैसे mutual funds हो गया, उसका individual टेस्ट मैं ना लूँ, आपको अलग से लेना है, आप लोग दे देना, अलग से कर लेना कोई problem नहीं है, बट मेरी तरफ से अगर आप मुझे पूछते हो, तो मैं phase-wise लोगगा, तो इस रहेगा एक थोड़ा एक competitiveness भी रहेगा, और एक मज़ा आएगा next level का, राइट, यह phase-wise अपन लोग इसको workout रखेंगे, phase 1, phase 2, phase 3, phase 4, and full SFM, are we ready and excited for these tests, yes sir, पहले पढ़ाई तो कर ले, फिर यह भी देंगे, देखते हैं कितने लोग देते हैं, कितने लोग नहीं देते हैं, देखता हूँ मैं, शायद जैसा मैंने बुला कि, जब मैं यह phase 1 का test ले रहा हूँगा, तो I will try to, probably may announce it on YouTube, and we may have India level test, तो वो और competitively, you will be able to know, where do you stand, क्या बलता है public, all set है, positivity full on, चरो guys, done है, so इस हिसाब से, I don't think so, अगर अपन लोग ने यह system को follow किया, तो कहीं पे भी किसी भी चीज़ का problem होना चाहिए, मैं चाहूंगा compulsory लिए आप लोग यह test भी देना, अच्छा रहेगा, मजाएगा, great, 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 चोश is high, let's do it, great, so, यह, एक मैंने पूरा आप लोग को overview दे दिया है, SFM का, institute का approach, SFM का, संकल्व खांस्तिया का approach, और आप लोग की तरफ से, मेरे ही क्या expectations है, वो भी मैंने set कर दिया है, आप लोग ने अपनी expectations set कर दिया है, अब, चीजों को, execute करने का time आ गया है, ठीक है, चुछ, तो, अगर मैं खाली एक, overview लूग कि आपन लोग ने क्या-क्या, discuss किया, तो SFM के बारे में आपन लोग discuss करते जा रहे हैं, मैंने तुम लोग से कुछ पूचा, कि आप लोग की क्या expectation है ज़रा बताना, तो आपने बोला, सरी ये सारी चीज़े होनी चाहिए होंगी, एक-एक को मैं tick mark कर दूँगा, ये मेरी guarantee है, SFM के बारे में आप लोग को मैंने idea दिया है, कि चार phase में आपन ने उसको divide गया, institute के लिए, it is divided into 14 chapters, मेरा ये है, first phase में 3, next phase में 4, तो 7, उसके बाद next phase में 2, 9, उसके बाद theory वाले में 5 chapters total, 14 chapters as per ICAI also, ये चार phase में ही मैं कर रहा हूँगा, तो पहले मैं phase 1 कवर करूँगा, फिर phase 2, फिर phase 3, फिर phase 4, according to general perception of students, phase 1 एक medium phase है, तो अपन medium phase से चालू करेंगे, ना easy, ना difficult, एक challenging वाला phase, फिर phase 2 आएगा, तो जब तक अपने को एक finance का knowledge आगया होगा, फिर अपन peak करेंगे difficult phase पे, सीधा difficult नहीं, ठीक है, अपने को आप knowledge आगया, अप अपन difficult पे जा सकते हैं, फिर पहाड चड़ लिया है, अब पहाड उतरना है, easy, very easy, and then, हो गया, गाम हो गया, ठीक है, जार, थियोरी कितना important है, वो मैंने prove कर दिया आप लोगो, paper pattern मैंने बता दिया, usually यह paper pattern है, it can change as per ICI, अपने को सब चीज़ के लिए ready रहना है, अपना approach क्या होगा, आपके पास optimized आएगी, इस optimized में होंगे, कर दूँगा, marathon provide कर दूँगा, marathon provide कर दूँगा, exam के एक दिन पहले, अभी का exam के लिए भी मैंने ऐसे दिया था, and we'll be able to do it, पास test, इंडिया लेवल पे मैं लोगा, and वो अगर आप लोग ने दे दिया, then in that case, we'll be through, तो जैसे से phase complete हो जाएगा, आप लोग मुचे reminder दे देना, I'll make the papers, and give it to you, for solving for sure, alright, last but not the least is, that हर एक चीज अपने को derive करनी है, so we will always focus on, derivation of formulas, derivation of everything, because यह अगर कर लिया, then चीज़े काफी smooth रहेंगी, so don't worry, अपन derivation करेंगे हर एक चीज का, हर एक जो भी theory है, अपनने देखा, हर एक question में theory आ रहा है, उसको अपन लोग manage करेंगे, and we'll be able to set the tone in the right manner, done guys, चल, done हैसा, अब लेते हैं अपन लोग एक चोटा सा break, ठीक है, because, बुलते हैं ना, थोड़े थोड़े time में break तो बनता है, maximum five to eight minutes का, मैं break दूँगा, every day भी, उतने ten minutes का, मैं break दे दूँगा, वो ten minutes में आप लोग को assure करना है, कि आप लोग जो भी, जो भी आपको नाचता है breakfast, या जो भी करना है, वो फड़ाफट करके आजओ, and then we'll take things forward, in the next level, ठीक है public, done है guys, तो फड़ाफट अपन लोग, एक चाहे ब्रेक के बाद मिलते हैं, और फिर समझने की कोशिश करते हैं, ब्रेक के बाद, अपन स्टार्ट करने वाले हैं, understanding of global financial markets, see you all, after the break, done, system set लग रहा है, अच्छा, positivity, यही चाहिए, अच्छा, student लोग का डाउट रहता है, सर वो डाउट कैसे solve करोगे, आप, आपको करना है, whatsapp, मेरे नंबर पे, तो देखो, दो-तीन चीजे हैं, वहाँ पे आप लोग join हो जाओ, तो अच्छा है, एक तो है, यह मेरा whatsapp नंबर, यहाँ पे मुझे personally, आप whatsapp कर लो, बाकी, telegram channels है, यहाँ पे मैं थोड़े quiz whiz लेते रहूँगा, तो वो quiz, के लिए और उसके लिए आप लोग प्लीज यह telegram channel पे join हो जाओ, इंस्टा पे, obviously, इंस्टा और यह सब तो फालतू चीजे है, बट, ठीक है, इस पे भी मैं थोड़ा informative चीजे डालते रहते हैं तो यह 2-3 channels आप लोग join कर लो, without fail, I am sure आप लोग ने YouTube तो join करी लिया होगा, बट नहीं किया है, तो please, यह कुछ चीजे हैं वो join कर लो, that will be good, टर, चर, मिलते हैं अब, एक break के बाद, तो break का अभी time wise, so can I say, अपन लोग कब मिले 9-5 को, ठीक है, ठीक है, चर, टाइब, ओके, see you all, at this time, after the break, अच्छा, यह सब आप लोग को सब लिखना है, तो इसका, सब लिखने का time दूँगा, don't worry in general, but यह वाला चीज़ तो मैं अभी upload कर दूँगा, मेरे Google Drive के, तो आप लोग वहाँ से भी लिख सकते हो, as such कुछ लिखने का ज़रूद है नहीं, इसमें अभी वाले में तो, you can just understand it, ठीक है, I'll put everything on telegram, in case you are not following insta or anything, don't worry, चलो, मिलते हैं break के बाद, global financial markets and its connection with financial system in India, next level चीज़ करने वाले आपन लोग ब्रेक के बाद, next level चीज़, तो अच्छी तरह से fresh होके आज़ो, start करेंगे, उसके बीच में आप लोग को कुछ questions हो, या कुछ queries हो, तो मुझे यहापे आप लोग chat box पे डाल दो, मैं break के बाद, उसको अद्रेस कर लोगा, ठीक है, दाप, चाप.